नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और मैं आप सभी का अपने YouTube channel A to Z study में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज की वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा क्लास सिक्स मैथ में चैप्टर नंबर नाइन डेटा हैंडलिंग की एक्सरसाइज 9.2 का क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू। तो देखिए, इसके क्वेश्चन नंबर वन के अंदर हमको पिक्टोग्राफ बनाना है। देखिए, पिक्टोग्राफ बनाने से पहले आपको दो तीन चीजों का ध्यान देना है। जैसे कि हमेशा ध्यान दो कि क्वेश्चन के अंदर मेरा क्या डेटा दिया हुआ है, मतलब क्वेश्चन के अंदर कितना क्या दिया है, आपको इसका ध्यान देना है। क्वेश्चन के अंदर कोई स्केल दी हुई है पिक्टोग्राफ बनाने के लिए या नहीं, अगर दी हुई है तो जो क्वेश्चन के अंदर स्केल दी है आपको उसी के हिसाब से पिक्टोग्राफ को बनाना है, और अगर नहीं दी हुई है तो आपको खुद से कोई स्केल लेनी होगी। ठीक, ये चीज। और तीसरी चीज कि भाई सिंबल्स जिनका भी आप इस्तेमाल कर रहे हो ध्यान से करना, सही से ड्रॉ करना। अगर एक हाथ इधर उधर हो गया तो पूरा गड़बड़ हो जाएगा फिर, ठीक है ना। चलो क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, total number of animal in five villages are as follows. उसके बाद में ए से लेकर हमारे ई तक के विलेजेस दिए हुए हैं और उनमें कितने जानवर हैं ये दिया हुआ है। देखो जी, क्वेश्चन नंबर वन के अंदर क्या बोल रहा है कि भाई मेरे पांच गांव हैं ए बी सी डी ई और इन पांचों के अंदर कुछ जानवर हैं वो दिए हुए हैं, और आपको क्या करना है, इस डेटा को पिक्टोग्राफ पे दिखाना है। अच्छी चीज ये है कि इस क्वेश्चन के अंदर मुझे एक जगह पे लिखा दिख रहा है symbols to represent ten animals, यानी कि ये मेरी क्या है, ये मेरी स्केल है। याद है ना मैंने क्या कहा था, स्केल बहुत जरूरी होती है। मतलब ये है कि जो एक सिंबल है वो मेरे दस जानवरों को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। और आपको इसी चीज को ध्यान में रख के पिक्टोग्राफ को बनाना होगा, ठीक। और उसके बाद में ए बी सी करके तीन क्वेश्चन दिए हुए हैं, ये तीनों भी बहुत इजी हैं, जल्दी हो जाएंगे। चलो तो पहले तो हम लोग पिक्टोग्राफ बना लेते हैं। तो पिक्टोग्राफ की जो स्केल दी हुई है, पहले तो स्केल के हिसाब से हम इन नंबर को बदल लेते हैं। तो स्केल क्या कह रही है, स्केल ये कह रही है कि जो मेरा एक निशान है वो कितने जानवरों के बराबर है, दस जानवरों के बराबर है। तो विलेज ए में कितने निशान बनेंगे, सोचो विलेज ए में कितने निशान बनेंगे, अस्सी जानवर हैं, दस जानवर एक सिंबल के यानी एक निशान के बराबर हुआ कि नहीं हुआ, तो कितने निशान बनेंगे, एट्टी अपॉन का टेन, जीरो में जीरो कट गया, आंसर आया एट, आठ सिंबल्स बनेंगे। ठीक, ऐसी करके बी वाले का निकाल लो तो कितना है, एक सौ बीस है भाई, एक सौ बीस में दस काटोगे कितना बचेगा, बारह बचेगा, बारह बचेगा नहीं बचेगा, बारह बचेगा ना, बस इसमें बारह निशान बनेंगे। सी वाले में नाइन्टी है, नाइन्टी को भैया टेन से डिवाइड कर लीजिए, जीरो से जीरो कट जाएगा, क्या बचेगा नाइन, मतलब इसमें नाइन निशान बनेंगे, इसमें फोर्टी है तो फोर निशान बनेंगे, इसमें सिक्सटी है तो सिक्स निशान बनेंगे। ठीक, चलो तो अब हमको ये तो क्लियर हो गया है कितने निशान बनाने हैं। अब चलो हम लोग बनाना शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन के अंदर मेरे विलेजेस दिए हुए हैं, तो पहले लिख लो विलेजेस, ठीक है, नाम क्या है विलेजेस का? A B C D E, तो यही उतार लो, A B C D E, ये तो हो गए विलेजेस। अब आगे हम लोग क्या लिखेंगे? आगे लिखेंगे नंबर ऑफ एनिमल्स। यहाँ पे पहले तो एक लाइन खींच लेते हैं बढ़िया सी, ठीक है। तो नंबर ऑफ एनिमल्स, मैंने अभी विलेजेस बोला था क्या? शायद मैंने विलेजेस बोल दिया। चलो जी, नंबर ऑफ एनिमल्स। अच्छा, जब भी पिक्टोग्राफ बनाओगे तो आपको स्केल जरूर लिखनी है, स्केल को मेंशन करना बहुत जरूरी है। तो चलो भाई स्केल को मेंशन कर लेते हैं। तो ये मेरी स्केल है, ये मेरा ऐसा निशान बना है क्वेश्चन के अंदर, और ये किसके बराबर है? टेन एनिमल्स के। ठीक, चलो जी, तो अब बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे भी एक लाइन खींच लो, क्योंकि भाई पूरा टेबल की तो डिब्बा बंद करना पड़ता है ना। चलो, तो विलेज ए के अंदर कितने थे? आठ थे, तो बना दो, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ, और क्रॉस लगा दो इसमें, सब में क्रॉस लगा दो, क्योंकि भाई ऐसे निशान दिया हुआ है तो हमको ऐसे ही बनाना होगा। ठीक है, चलो ये हो गया विलेज ए। विलेज बी 120 यानी कि 12, तो एक दो तीन ग्यारह और ये हो गया 12। सी में 90 यानी कि 9, 1 8 और ये 9। डी वाले के अंदर कितने हैं? 4, 1 2 3 4, और ई वाले के अंदर कितने हैं? 6, 1 2 3 4 5 6। अगर आप लोग चाहो तो यहाँ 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 ऐसे लाइंस मार सकते हो। चलो मार देते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं है बट आप कर लो, ऐसे अच्छा लगता है दिखने में। आपका पिक्टोग्राफ बन के रेडी है। चलो भाई ए बी सी करके जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व कर लिया जाए, यहीं नीचे कर लेते हैं। तो क्वेश्चन ए क्या कह रहा था? ए कह रहा है how many symbols represent animal of village E, यानी विलेज ई के एनिमल्स कितने निशान रिप-, मतलब कितने निशान, अ, विलेज ई में आपके हैं, बस आपको ये करना है। तो गिन लो, 1 2 3 4 5 6, लिख दो 6, ये हो गया इसका आंसर। बी वाला क्या कह रहा है? बी कह रहा है which village has the maximum number of animals, सबसे ज्यादा जानवर कौन से गांव में है? तो सबसे ज्यादा मुझे कहां दिख रहे हैं? बी में दिख रहे हैं। ये हो गया इसका आंसर। अब आते हैं सी वाले पे, क्या कह रहा है? Which village has more animal, village A और विलेज बी, कौन से गांव में ज्यादा जानवर है, विलेज ए में कि विलेज बी में? तो भाई देख लो कितने हैं, विलेज ई में इतने हैं और विलेज सी में इतने हैं। ज्यादा किसमें हुए?
विलेज ए में। भाई क्वेश्चन यही तो कह रहा था ना कि बताओ कौन से गांव में ज्यादा जानवर हैं, विलेज ए में कि विलेज सी में। तो विलेज ए में मात्र इतने हैं, विलेज सी में इससे ज्यादा हैं, मतलब कहाँ पे ज्यादा हैं, विलेज सी में, ठीक है। और ये हो गया मेरा पूरा क्वेश्चन नंबर वन। चलिए अब क्वेश्चन नंबर टू को लगा लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है total number of student of a school in different years is shown in following table. देखिए क्वेश्चन नंबर वन के अंदर हमारा ऐसे डेटा दिया हुआ था, उस डेटा के हिसाब से हमको पिक्टोरियल, अ, पूरा ग्राफ बनाना था। इसमें हमें एक टेबल दे रखी हुई है और उस टेबल के डेटा के हिसाब से मुझे वही पिक्टोरियल ग्राफ बनाना है, ठीक है। और इसके अंदर यानी क्वेश्चन नंबर टू के अंदर भी हमारी स्केल दी हुई है। ए करके जो लिखा है prepare a pictograph of student using one symbols, और सिंबल वही गोला स्टिक फिगर टाइप का कुछ बना हुआ है, वही आपको बनाना है to represent hundred students and answer the following question. देखिए स्केल दे रखी है, कितनी है, जो स्टिक फिगर है वो एक स्टिक फिगर का डायग्राम मेरे हंड्रेड यानी कि सौ स्टूडेंट्स के बराबर है, ठीक है ना। ये हमारी स्केल दी हुई है। तो चलो सीधे हम लोग पहले तो क्या बनाते हैं, हमारा पिक्टोग्राफ बना लेते हैं बढ़िया से। तो सबसे पहले हमारा क्या दिया हुआ है, ईयर्स यानी कि साल दे रखे हैं, ठीक है। क्या क्या है मेरे, nineteen ninety six, nineteen ninety six, nineteen कितना है, नाइनटी एट, हाँ nineteen ninety eight, two thousand, two thousand है, टू थाउजेंड टू और लास्ट है two thousand four, two thousand four, ठीक है। अच्छा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, अच्छा एक चीज में, आ, है इंपॉर्टेंट, नंबर ऑफ जो स्टूडेंट्स है ना उसमें थोड़ा झोल है। झोल क्या है कि भाई पहला नाइन्टी सिक्स का तो सही है, चार सौ बच्चे हैं, यानी कि एक स्टिक फिगर सौ के बराबर, यानी कि चार बनेंगे आपके। लेकिन मेरा नाइन्टी एट में देखो फाइव हंड्रेड थर्टी फाइव, इसके बाद में four hundred seventy two, two, six hundred twenty three. भाई हमने तो ये देखा है ना कि मेरा एक स्टिक फिगर सौ बच्चों के बराबर है, लेकिन यहाँ पे तो ये twenty three, thirty five, seventy two इस तरीके से आ रहा है। तो अब क्या करेंगे, देखो जब भी आप कभी भी ऐसी कंडीशन में फंसो जहां पे मेरे जो नंबर्स हैं वो मेरे क्या हो, स्केल से ज्यादा हो, मतलब स्केल के हिसाब से आप उनको नहीं बना पा रहे हो, थोड़े ज्यादा हैं, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है कि जैसे कि मेरा पूरा स्टिक फिगर का डायग्राम दे रखा है उसका आप आधा बना दो। जैसे कि मेरे ट्वेंटी थ्री दे रखे हैं, फोर हंड्रेड ट्वेंटी थ्री दे रखे हैं, तो फोर हंड्रेड में मेरा चार सौ आएगा, यानी कि चार स्टिक फिगर के पूरे डायग्राम, और ट्वेंटी थ्री के लिए आप एक आधा स्टिक फिगर का डायग्राम बना दो।
सेम चीज आपको इसमें भी करनी है। मान लो आपको दे दिया है, आ, 578, तो 500 के लिए 5 स्टिक फिगर्स और 78 के लिए आप एक आधा स्टिक फिगर, यानी कि 5 पूरे और एक आधा, ठीक है, ऐसे ड्रॉ कर देना। चलो अच्छा, तो हम लोग बनाना शुरू करते हैं। Number of students, number of students, ये हो गया। स्केल भाई आपको हमेशा लिख देनी है, तो स्केल मेरी क्या है, अजीब सा, अरे यार ये कैसे बना है, गोला इधर है, अच्छा ये हाथ है, ये डंडी है और ये हाथ है, और ये 100 के बराबर है, 100 स्टूडेंट्स के बराबर है। तो चलो भाई बनाते हैं। 96 के अंदर कितने हैं, 400 बच्चे, तो बना लो एक, ये हो गया और ये हो गया। चलो जी ये हो गया 96 का। अब बना लेते हैं 98 का, कितना है 535, यानी कि 5 पूरे और एक आधा, तो एक एक और, और ये हो गए मेरे 5 पूरे, ठीक, ये तो 500 हो गए। और 35 के लिए आप आधा बना दो ऐसे करके, ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया, ठीक है, आधा है कि नहीं है ये, बस काम हो गया, ऐसे ही बनाते रहो। अगला क्या है, 472, तो 4 हो गया 4, और इसके बाद 72 के लिए मेरा एक ये आधा बन गया, ये लो जी हो गया। चलो 2002 में कितना है, 600, यानी पूरे 6 बनेंगे, एक, चलो तो ये 2002 का हो गया। अब कर लेते हैं 2004, इसमें क्या है 623, यानी कि 6 पूरे और एक आधा, एक, तो ये बन गए मेरे 6 और अब ये एक आधा, ये लो, तो ये हमारा पूरा पिक्टोग्राफ इसका बन के तैयार हो गया। तो इसमें का ए कह रहा है how many symbols represent total number of students in the year 2002, यानी 2002 में जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं उनको कितने सिंबल मेरे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो काउंट कर लो कितने हैं 2002 में, 1 2 3 4 5 6, तो ए वाले का आंसर क्या हो गया, 6 हो गया। चलो जी बी वाला पढ़ लेते हैं, क्या कह रहा है बी वाला। बी कह रहा है how many symbols represent total number of students of year 1998, यानी 1998 के जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं उनको कितने सिंबल रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो 98 ये रहा, तो कितने हुए 1 2 3 4 5 और एक आधा, यानी कि फाइव एंड हाफ। इसको आप ऐसे फाइव एंड हाफ लिख सकते हो, या फिर आप चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो five complete, five complete and one half, ठीक है। आप चाहे ऐसे लिख लो चाहे ऐसे लिख लो, किसी में भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया ए और बी। अच्छा, इसी में हमारा अगला एक छोटा सा क्वेश्चन और दिया हुआ है जो कि कह रहा है prepare another pictograph of students using any other symbols each representing 50 students, which pictograph do you find more informative. क्या कह रहा है कि जो मेरा क्वेश्चन नंबर टू में ये पिक्टोग्राफ जिस डेटा से बना है ना, आपको उसी डेटा का यूज करके एक और पिक्टोग्राफ बनाना है। इसमें सिंबल आप कोई भी ले सकते हो, मतलब आप चाहो सर्कल लो, ट्रायंगल लो, स्क्वायर लो, बॉक्स लो, या फिर डॉट ही रख दो, जो भी लेना है अपने हिसाब से लो। और उसमें आपको स्केल का यूज करना है कि आपका एक सिंबल 50 के बराबर हो। ठीक है, ये हो गया मेरी पूरी एक्सरसाइज 9.2। आई होप आपको ये समझ में आ गई होगी। जाने से पहले दोस्तों मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब हम लोग मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।